Good morning student, good study channel में एक बार फिर आप लोग का स्वागत है। आज हम आप लोग को स्पेशल स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ाने जा रहे हैं, जो बोलचाल में और न्यूज़पेपर में हमेशा यूज किया जाता है इन सभी स्ट्रक्चर का। तो देखते हैं कि ये सभी स्ट्रक्चर का यूज कैसे किया जाता है। तो समझते हैं इसका हिंदी मीनिंग। जैसे has had, have had, had had, will have, shall have, has been, have been, had been, has या फिर हैव का यूज किया जाता है। इन सभी वर्ड के बाद ऑब्जेक्ट हमेशा नो एक्शन वर्ड में होता है। इन सभी वर्ड के बाद जो आता है सेंटेंस वो नो ऑब्जेक्ट, नो एक्शन वर्ड होता है, नो एक्शन वर्ड होता है, वो एक्शन वर्ड नहीं होता है। तो देखते हैं किस तरीका से इन सभी वर्ड का यूज किया जाता है बोलचाल में और english में। Note, object always no action word, हमेशा नो एक्शन वर्ड होता है, या फिर वो ऑब्जेक्ट हो सकता है नाउन या फिर एडजेक्टिव हो सकता है। कैसे होता है, यदि सेंटेंस में has had रहे, has had रहे तो सेंटेंस का अर्थ होता है रहा है। Have had रहे तो अर्थ होता है रहा है। had had रहे तो अर्थ होता है रहा था। विल have had रहे तो अर्थ होता है रहा होगा। सेल have had रहे तो अर्थ होता है रहा होगा। Have been रहे तो रहा है, या फिर has been रहे तो भी रहा है। Had been रहे तो रहा था। हैज रहे तो पास में है कोई चीज़, या फिर हैव रहे तो भी पास में है कोई चीज़ वर्तमान में, और had रहे तो पास था। तो देखते हैं इन सभी स्ट्रक्चर का यूज किस तरह से होता है। एग्जाम्पल देखते हैं। I have had a car, I have had a car, मेरे पास एक कार रहा है। इसका मतलब बहुत पहले से मेरे पास कार रहा है। I have had a car. इस तरह से दूसरा देखते हैं, he has had a car, उसके पास एक कार रहा है, यानी कि ही के साथ क्या थर्ड पर्सन सिंगुलर का, के साथ क्या लगता है, हैज लगता है, इसलिए क्या लगा, he has had a car, उसके पास एक कार रहा है। इस तरह आगे देखते हैं, I had had a car, I had had a car, मेरे पास एक कार रहा था, यानी पास्ट में। इस तरह से हम इंट्रोगेटिव में कैसे बनाते हैं, had you had a car, क्या तुम्हारे पास कार रहा था।
आगे देखते हैं I had had a problem, मुझे एक प्रॉब्लम रहा है, मुझे एक प्रॉब्लम रहा या फिर मुझे एक प्रॉब्लम रहा था। I had had a problem. इस तरह आगे देखते हैं I have had a problem, मुझे एक प्रॉब्लम रहा है वर्तमान में। इस तरह से सेवन नंबर देखते हैं you will have had a car, तुम्हारे पास कार रहा होगा, यानी भविष्य में तुम्हारे पास कार रहा होगा या फिर कार होगा। आठवां देखते हैं we shall have had a car, मतलब हम लोगों के पास कार रहा होगा या फिर हम लोगों के पास कार होगा और भविष्य में। यहाँ वी मतलब क्या होता है, हम होगा, हम लोग, हम लोगों के पास। अब हम आगे देखते हैं, अक्सर न्यूज़पेपर में has had और had had का यूज किस तरह से किया जाता है हम समझते हैं एक उदाहरण के द्वारा। लिखता है Rahul Dravid has had a great test cricketer in India. Rahul Dravid has had a great test cricketer in India. Rahul Dravid India में महान टेस्ट क्रिकेटर रहा है। has had का मतलब क्या हुआ, रहा है वर्तमान में। और यदि इसी को यदि पास्ट में बात करें तो क्या लिखता है, Rahul Dravid had had a great test cricketer in India. Rahul Dravid India में महान क्रिकेटर रहा था। पास्ट में क्या होता, रहा था। had had मीन्स रहा था और has had मीन्स रहा है। इस तरह से यूज किया जाता है। अब आगे देखते हैं बेसिक, जो अक्सर कंफ्यूज होते हैं हम लोग। जैसे He has a car, उसके पास एक कार है। He has a car, उसके पास एक कार है। इस तरह से He has been a car, उसके पास एक कार रहा है। अभी दोनों में डिफरेंस क्या है? He has a car, उसके पास कार है। He has a car, उसके पास कार है। लेकिन बोलता है He has been a car, उसके पास कार रहा है। इसका मतलब बहुत दिनों से उसके पास कार रहा है। He has a car मतलब उसके पास कार है, लेकिन He has been a car इसका मतलब उसके पास जो कार है बहुत लंबे दिनों से है। He has been a car. उधर से आगे देखते हैं I have a car, मेरे पास कार है। लेकिन क्या बोलता है I have been a car, मेरे पास कार रहा है, यानी बहुत दिनों से मेरे पास कार है। इधर आगे देखते हैं I had a car, मेरे पास कार था, बहुत पहले मेरे पास कार था। इसी को लिखते हैं I had been a car, मेरे पास कार रहा था, बहुत पहले मेरे पास कार रहा था। इस तरह से हैड और had been में हम फर्क देखते हैं और नो एक्शन वर्ड का किस तरह यूज किया जाता है।
इस तरह आगे देखते हैं, you have been a great players, you have been a great player, तुम एक महान खिलाड़ी रहे हो, यानी कि लंबे समय से वह एक महान खिलाड़ी रहा है। इस तरह से इस यूज करते हैं you have been a great players. अब हम आगे देखते हैं इसके नोट, जैसे आई एम डूइंग वर्क, मैं काम कर रहा हूँ, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। इसी को यदि हम आगे लिखते हैं I have been doing work, मैं काम करता रहा हूँ, यानी कि बहुत पहले से मैं काम, वह काम करता रहा है, यानी कि बहुत पहले से कर रहा है। आगे लिखते हैं he had been doing work, past perfect continuous में लिखते हैं तो क्या कैसे लिखते हैं, he had been doing work, वह बहुत पहले से काम करता रहा था। इस तरह से he is reading a book, वह किताब पढ़ रही थी। यदि इसी को हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में लिखेंगे तो he has been reading books, इस तरह से होता है। तो टेंस के रूप में has been, have been को का रूप इस तरह से यूज किया जाता है। और नो एक्शन में तो हम उसके आगे हम पढ़ें। अब आगे देखते हैं कि न्यूज़पेपर में has, has been, has had का उपयोग किस तरह से किया जाता है। लिखता है इट इज़ डिफिकल्ट सिचुएशन, यह कठिन सिचुएशन है, स्थिति है। He has been struggling, वह संघर्ष कर रहा है बहुत लंबे समय से। बट लेकिन he has the backing of the team management, लेकिन उसको टीम मैनेजमेंट का साथ है। He has backing on team management, team management का साथ है। He has had an excellent career, उनका जो करियर रहा है बहुत ही एक्सेलेंट रहा है। हैज हैड मीन्स रहा है लंबे समय से। His selection is completely depend on team management, उनका सिलेक्शन टीम मैनेजमेंट पर डिपेंड करता है। बट लेकिन he has not been too convincing, लेकिन इस बार बहुत ज़्यादा कन्विंसिंग यानी ठोस नहीं दिख रहे हैं। He has not been convincing, इस बार बहुत ज़्यादा ठोस नहीं दिख रहे हैं कि उनका सिलेक्शन हो जाएगा। तो इस तरह से हम has, has been, has had और हैज़ नॉट बीन का उपयोग करना सीखे। तो thank you so much for watching. यदि वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर कर दें। थैंक्स।